Hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि अगर आप 2024 2024 में लेजर से अपना चश्मा हटाने का प्लान कर रहे हैं तो आज की डेट में कौन से लेटेस्ट लेजर ऑपरेशन है, ये काम कैसे करते हैं और इनका मोटा-मोटा खर्चा कितना आता है, ये सारा कुछ मैं आपको ब्रीफली और क्विकली समझाने वाला हूं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये समझाता हूं कि ये जो लेजर ऑपरेशन हम करते हैं चश्मा हटाने के लिए, ये सारे लेजर ऑपरेशन आंख के इस हिस्से पर करे जाते हैं जिसको हम कहते हैं cornea या काली पुतली या आंख का शीशा। एक आपको क्विकली फोटो दिखाता हूं उसकी। तो ये मैं आपको थोड़ा सा फोटो दिखाना चाहता हूं। ये जो आप देख रहे हैं आंख का ये सामने वाला हिस्सा, इस हिस्से को हम लोग cornea कहते हैं या आंख का शीशा कहते हैं या काली पुतली कहते हैं। हालांकि कहते इसको काली पुतली है, लेकिन ये जो cornea का स्ट्रक्चर होता है ये बिल्कुल क्लियर और ट्रांसपेरेंट होता है। ये वाली इमेज देखिए आप, ये जो आंख का बाहर वाला हिस्सा है जहां पे शाइन देख रहे हैं आप, ये हिस्सा जो है ये cornea है। अब इस cornea पे हम लोग चश्मा हटाते कैसे हैं ये थोड़ा सा समझाता हूं। अब मान लीजिए ये आपकी आंख का cornea या काली पुतली है और इसमें मुझे लेजर डाल के चश्मे को हटाना है। तो लेजर क्या करता है, cornea का थोड़ा सा tissue जो है वो हटा देता है, जिससे चश्मे का नंबर हट जाता है। और मोटी-मोटी कैलकुलेशन होती है कि अगर मैंने cornea का 14 माइक्रोन का tissue हटाया तो एक नंबर हमारा चश्मे का ठीक हो जाता है। तो लेजर अगर 14 माइक्रोन हटाएगा तो एक नंबर ठीक हो जाएगा, 28 माइक्रोन हटाएगा तो 2 नंबर ठीक हो जाएगा, 21 माइक्रोन हटाएगा तो 1.5 नंबर ठीक हो जाएगा। तो इस तरह से मोटी-मोटी कैलकुलेशन चलती है। अब देखिए लेजर भी जो है ये अलग-अलग टाइप से इस tissue को हटा सकते हैं। तो अगर हम लेजर से चश्मा हटवाना चाहते हैं तो जैसे मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि लेजर से अगर चश्मा हटाना है तो बेसिकली तीन तरह के इसमें ऑप्शंस होते हैं। तीन तरीके से हम ये चश्मा लेजर से हटा सकते हैं। पहला तरीका होता है जो बहुत ही कॉमन है, जो एक तरह से हम सब ने सुना होता है कि चश्मा हटाना है तो LASIK करवा लो। ये LASIK जो है ये बेसिकली एक flap बेस्ड प्रोसीजर है। तो एक तरीका है LASIK से इस नंबर को हटाने का। दूसरा तरीका है कि फ्लैप लेस प्रोसीजर कर दो।
सेकेंड तरीका। और थर्ड तरीका है कि सरफेस पे लेजर डाल दो। तो लेजर को हम काली पुतली में तीन तरह से डाल सकते हैं नंबर को हटाने के लिए। अब देखिए, ये जो फ्लैप वाला ऑपरेशन है ये कैसे काम करता है। तो अगेन जैसे मैंने आपको बताया कि ये ऑपरेशन काली पुतली पर करा जाएगा और जब हम फ्लैप वाला ऑपरेशन या LASIK करते हैं तो हम काली पुतली में एक पतली सी परत को काट के उठा लेते हैं और फिर आंख में लेजर को डाला जाता है और उस परत को वापस रख दिया जाता है। तो अगर इस तरह से हमने ऑपरेशन करा तो उसका नाम है फ्लैप बेस्ड प्रोसीजर्स या LASIK. और इसमें जो लेटेस्ट ऑपरेशन है जो आजकल सबसे ज्यादा करा जाता है उसका नाम है Contoura, या कुछ लोग कहते हैं Contoura Vision जो इसका पूरा नाम है, कुछ लोग कहते हैं Contoura LASIK, क्योंकि ये एक तरह से LASIK की अपग्रेडेशन है। तो अगर फ्लैप वाला ऑपरेशन हो रहा है तो हमारी प्रेफरेंस Contoura Vision रहती है चश्मा हटाने के लिए। अब मान लीजिए मैं ये फ्लैप नहीं बनाता, बिना फ्लैप बनाए मैं पुतली में लेजर डालता हूं और मान लीजिए दो नंबर ठीक करना था तो 28 माइक्रोन का tissue अंदर ही अंदर काट के उसको निकाल लूं। तो फ्लैप जो ऊपर एक परत बना रहे थे हम, वो हमने नहीं बनाई, अंदर डाला लेजर, लेजर काली पुतली मर गया, उसने काली पुतली के अंदर tissue को काट के एक lenticule या tissue का डिस्क बना दिया और उसको हमने साइड से निकाल लिया। तो अगर इस तरह से हम ऑपरेशन करते हैं चश्मा हटाने का तो वो फ्लैप लेस प्रोसीजर हो जाते हैं। और इसमें जो सबसे पॉपुलर प्रोसीजर है, सबसे लेटेस्ट ऑपरेशन है, उसका नाम है SILK. और फिर एक तरीका है कि मैं फ्लैप भी ना बनाऊं और लेजर को अंदर डाल के lenticule का पीस भी ना बनाऊं, मैं लेजर को डायरेक्ट पुतली पर डाल दूं और जितना माइक्रोन tissue मैंने हटाना है, 14 माइक्रोन, 28 माइक्रोन, 21 माइक्रोन, डिपेंड करता है पेशेंट का नंबर कितना है, उतना tissue मैंने लेजर से बर्न करके हटा दिया। तो उस प्रोसीजर को हम कहते हैं सरफेस प्रोसीजर्स। इसमें जो सबसे लेटेस्ट है उसका नाम है एपीकॉन्ट्यूरा। तो मेनली आपका चश्मे का नंबर अगर लेजर से हट रहा है तो या तो वो सरफेस वाला होगा जिसमें एपीकॉन्ट्यूरा है, इसके पुराने वाले PRK स्मार्ट सर्फ वगैरह होते थे, लेटेस्ट एंड सबसे पॉपुलर एपीकॉन्ट्यूरा है। अगर फ्लैपलेस में जा रहे हैं तो लेटेस्ट एंड सबसे पॉपुलर SILK है, इससे पुराना वाला एक SMILE नाम का होता था। और अगर फ्लैप वाले में जा रहे हैं तो उसमें जो लेटेस्ट है वो है Contoura Vision।
तो अब क्वेश्चन ये आता है कि इन तीनों में से हम सिलेक्ट कैसे करें कि आपके लिए कौन सा प्रोसीजर सबसे बढ़िया रहेगा। तो उसके लिए थोड़ा सा इन तीनों के डिफरेंसेस मैं आपको एक बार समझाता हूं। तो जैसे मैंने आपको बताया, फ्लैप बेस्ड प्रोसीजर्स है जिसमें Contoura, LASIK आता है। फ्लैप लेस प्रोसीजर है जिसमें SILK आता है, एंड सरफेस प्रोसीजर है जिसमें एपी Contoura आता है। ठीक है, अब देखिए मैं आपको यह समझाना चाहता हूं कि सुनने में तो ये प्रोसीजर सबसे बढ़िया लगता है। क्यों? क्योंकि इस ऑपरेशन में कोई दर्द नहीं, कोई इंजेक्शन नहीं, कोई टांका नहीं, कोई ब्लेड नहीं, कोई कट नहीं, कोई फ्लैप नहीं, कोई पट्टी नहीं, कोई हॉस्पिटलाइजेशन नहीं। आंख की पुतली पर डायरेक्ट लेजर डालना है और चश्मा हट जाता है। पर फिर भी अगर हम देखें एक परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन में तो 90% लोगों का चश्मा हम लोग फ्लैपलेस टेक्निक या SILK से हटाते हैं और बाकी 5% लोगों का चश्मा सरफेस वालों से हटेगा और 5% चश्मा फ्लैप वाले से हटेगा। तो सुनने में तो ये ज्यादा अच्छा लगता है, लेकिन पॉपुलर ये ज्यादा है। और इसका कारण क्या है ये मैं अभी आपको समझाता हूं। तो सबसे पहले देखते हैं कि नजर की क्वालिटी कैसी आती है। तो अगर मैं Contoura वाला करूंगा तो नजर की क्वालिटी बहुत अच्छी आएगी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी vision, जिसको हम कहते हैं सिक्स फाइव सुपर vision, एक नॉर्मल इंसान से भी ज्यादा अच्छी नजर आएगी। अगर मैं SILK करूंगा तो यही एडवांटेज मुझे SILK में भी मिलता है, सिक्स फाइव सुपर vision, एक नॉर्मल इंसान से बेटर आती है। लेकिन एपी Contoura वाले प्रोसीजर्स में नजर छह बाय छह आती है। तो vision की क्वालिटी अगर हम देखें तो इन दोनों में vision बहुत अच्छी आती है कंपेयर टू एपी Contoura। अब Contoura में एक छोटी सी प्रॉब्लम है कि फ्लैप बनता है, और अगर हमने इस काली पुतली पर फ्लैप बना दिया तो पूरी जिंदगी के लिए हमारे सिर पे एक लटकती हुई तलवार है कि किसी दिन आंख में चोट लग गई, मुक्का लग गया, बॉल लग गई, बहुत जोर से आंख को खुजला लिया, तो ये फ्लैप अपनी जगह से हट जाता है। और जब ये फ्लैप अपनी जगह से हट जाता है तो नजर बिल्कुल खराब हो जाती है, दिखना बंद हो जाता है और आपको हॉस्पिटल में आके उसको ठीक कराना पड़ता है। और जब उसको ठीक भी कराते हैं तो नजर को साफ होने में महीने से दो महीना लग जाता है, नजर बिल्कुल नॉर्मल होने में। तो ये एक मेजर प्रॉब्लम है Contoura वाले ऑपरेशंस में। ये प्रॉब्लम SILK में नहीं है। तो अगर हम सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी वाइज SILK की सेफ्टी बहुत ज्यादा है सरफेस वालों की भी सेफ्टी बहुत ज्यादा है क्योंकि इसमें तो हम कुछ कर ही नहीं रहे, डायरेक्ट लेजर डाल रहे हैं। लेकिन कंपैरेटिवली फ्लैप वाले प्रोसीजर जो Contoura है उनकी सेफ्टी कम है क्योंकि ये फ्लैप वाली प्रॉब्लम्स उसमें हो सकती है। फिर हम बात करते हैं कि vision की रिकवरी कितनी फास्ट है। तो क्वेश्चन ये आता है कि चलो कोई बात नहीं, थोड़ी सी सिक्स फाइव vision नहीं मिली, सिक्स सिक्स मिल गई, नॉर्मल vision मिल गई, फिर भी तो सुनने में ज्यादा अच्छा लग रहा है। देखिए, एक मेजर ड्रॉबैक जो एपी Contoura में है वो ये है कि नजर की रिकवरी जो है ये बहुत स्लोली होती है। तो अगर मैं Contoura करूंगा तो आज ऑपरेशन करा, कल से दिखना शुरू, परसों से अपने काम पे लग जाओ, तो फास्ट रिकवरी है, super fast recovery. Similarly silk में सुपर फास्ट रिकवरी, आज करा कल से दिखना शुरू, परसों से अपने काम पे लग जाओ। लेकिन एपी Contoura में रिकवरी जो है वो महीने से डेढ़ लंबी रिकवरी है, स्लो रिकवरी है। तो आज ऑपरेशन करा, नजर साफ जो है वो धीरे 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 होती है और एक महीना से डेढ़ महीना लग जाता है नजर को पूरी तरह से साफ होके सेट होने में। तो ये एक मेजर ड्रॉबैक है जो यहां पे सॉल्व हो गया है। और फिर एक जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आती थी कि इन सारे ऑपरेशंस का जो मेन साइड इफेक्ट है वो है आंखों में ड्राइनेस आना, कि इन ऑपरेशन को जब हम करते हैं तो आंख में सूखापन आता है। तो सूखापन Contoura में भी आता है, लेकिन Contoura में सूखापन ज्यादा आता है। सिमिलरली अगर मैं एपी की बात करूं तो इसमें भी सूखापन बहुत ज्यादा आता है, चार से छह महीने लगते हैं इन दोनों में ड्राइनेस को ठीक होने में। वहीं मैं SILK की बात करूं तो इसमें सूखापन बहुत कम आता है, एक से दो महीने में पेशेंट जो है वो ठीक हो जाता है, ड्राइनेस उसकी ठीक हो जाती है। तो इसीलिए नाइंटी परसेंट लोग SILK कराते हैं, क्योंकि SILK में Contoura का भी एडवांटेज है और एपी Contoura का भी एडवांटेज है। तो एपी Contoura फ्लैपलेस वगैरह कुछ नहीं करा, SILK भी फ्लैपलेस हो गया। और एपी Contoura में जो नजर की क्वालिटी बहुत अच्छी आती है और फास्ट रिकवरी है वो भी SILK में है। तो जो SILK है वो बेसिकली Contoura और एपी Contoura इन दोनों के जो एडवांटेजेस हैं वो कंबाइन हो गए एक टेक्नोलॉजी में, इसलिए नाइंटी परसेंट लोगों का चश्मा हम लोग SILK से हटाते हैं। हाँ, कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जिनका SILK नहीं हो सकता, उन लोगों के लिए हम लोग Contoura या एपी Contoura को चूज करते हैं। अच्छा, थोड़ा सा मैं आपको ये बता देता हूं कि ये जो सारे लेजर ऑपरेशन है चश्मा हटाने के, ये जो है मेनली आपके आठ नंबर तक का चश्मा ठीक कर सकते हैं, माइनस आठ तक का। और अगर आपके चश्मे का नंबर आठ से ऊपर है तो फिर लेजर ऑपरेशन हम लोग नहीं चूज करते। ऐसी सिचुएशन में एक दूसरा ऑपरेशन होता है जिसको हम लोग कहते हैं ICL। ICL मतलब एक लेंस जिसमें आपके चश्मे की पावर होती है, इसको आंख में डाल दिया जाता है, तो सारी पावर आंख के अंदर आ गई और बाहर से चश्मा नहीं पहनना। तो जब नंबर आठ से ऊपर हो जाएगा तो जो प्रोसीजर होगा वो ICL होगा, और आठ से नीचे है तो ये वाले होंगे।
अच्छा, थोड़ा सा कुछ गवर्नमेंट मेडिकल्स भी क्लियर कराना चाहते हैं बच्चे, और वो वाले बच्चे जो हैं वो थोड़ा सा एपी Contoura की डिमांड ज़्यादा करते हैं, क्योंकि एपी Contoura में एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि उसमें आंख में निशान नहीं आता, डिटेक्ट नहीं हो सकता, स्कारलेस प्रोसीजर है। तो अगर आपका मेडिकल कुछ इस तरह का है जहां पे आपको एपी Contoura या बिना निशान का ऑपरेशन चाहिए तो हम करेंगे। अदरवाइज ज़्यादातर मेडिकल्स, एसएससी का मेडिकल हो गया, पुलिस का मेडिकल हो गया, सीपीओ का है, एसआई का है, आर्मी नेवी एयरफोर्स है, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, इन डिफेंस के मेडिकल्स है, इन सब में मेजॉरिटी लोगों के लिए हम लोग SILK वाला करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से थोड़ा सा और क्लैरिटी मिली होगी कि 2024 में कौन से कौन से लेटेस्ट इलाज हैं, और कोई भी मन में डाउट हो तो मेरे से कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछेगा। Thank you very much and I will be back soon.